Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है StudyGlows पर। और आज है 14 जुलाई, बहुत ही बेहतरीन current affairs आज हम लोग कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले मोटिवेशनल कोट आप लोगों के लिए है, आज आप वह सपना देख रहे हो जो आपने कभी नहीं देखा, तो आपको वो करना पड़ेगा जो आज तक आपने नहीं किया। सपने यदि ऊंचे देखे हैं तो उनके लिए फिर मेहनत भी बड़ी शिद्दत से करनी पड़ती है, क्योंकि यहाँ पे बात है पद और प्रतिष्ठा की, और समय एक बार गुजर जाता है तो वो फिर किसी का इंतजार नहीं करता। तो आपने जिस स्तर पर जाकर अपने सपने देखे हैं उसी स्तर की फिर आप लोगों को मेहनत करनी पड़ती है। तो चलिए इसी मेहनत को सलाम करते हुए आज हम लोग सेशन को शुरू करते हैं इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज कवरेज के साथ में। चीन का अमेरिकी युद्धपोत खदेड़ना का दावा, पार्सिल जो आइलैंड है वहां पर अमेरिकी जो शिप है वो आई और इसको चीन ने खदेड़ दिया, ऐसा चीन ने दावा किया है। लेकिन बाकी कंट्रीज जो हैं वो इस चीज से इनकार कर रही हैं। जयपुर फुट यूएसए ने दिव्यांगों को मुफ्त आर्टिफिशियल जो ऑर्गन है वो लगाने के लिए वैन चलाई गई है। तो और ये वैन जो है वो गुजरात के अंदर चलाई गई है। जयपुर फुट के जो आविष्कारक हैं, इन्वेंटर हैं, वो है पीके सेठी। नेपाल में भंग संसद बहाल कर दी गई है और वहां के राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी के द्वारा प्रधानमंत्री देउबा को नियुक्त कर दिया गया है। और यहां पर ये जो आदेश दिया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, ये आदेश दिया गया था। जानेंगे हम लोग विस्तार से कि क्या घटनाक्रम इसके पीछे रहा है। शायद 4 जुलाई से ही शुरू हो चुकी थी कोरोना की तीसरी लहर। कल मैंने आप लोगों को एक फैक्टर बताया था, आर फैक्टर। आर फैक्टर का मीन्स ये होता है कि एक इन्फेक्टेड पर्सन जो है वो कितने अदर्स को इन्फेक्ट करता है। तो अभी जो आर फैक्टर की वैल्यू है वो एक के नजदीक पहुंचने वाली है। तो हम लोग ये कहें कि 0.88 से वो यदि एक के नजदीक पहुंचती है तो 100 संक्रमित जो व्यक्ति हैं वो पहले 88 लोगों को संक्रमित कर रहे थे, अब जो है वो 100 को करने लग जाएंगे। यदि हम लोग बात करें सेकेंड वेव की तो उस समय आर फैक्टर की वैल्यू थी 1.38, मतलब 100 इन्फेक्टेड लोगों ने 138 लोगों को क्या किया, इन्फेक्टेड किया था। डीयू में होगा बांग्लादेश की कला संस्कृति पर शोध। बांग्लादेश के साथ संबंधों को अच्छा बनाने के लिए बंगबंधु चेयर जो है वो दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर स्थापित की गई है। जनसंख्या नियंत्रण समान नागरिक संहिता पर लाए जाएंगे निजी बिल। प्राइवेट बिल जो है वो कॉमन सिविल कोड पर अब लाए जाएंगे। दो सांसद जो हैं उन्होंने इस चीज का दावा किया है। भारत ने किया सुपरसोनिक ब्रह्मोस मिसाइल का परीक्षण। उड़ीसा के चांदीपुर रेंज से ब्रह्मोस मिसाइल जो कि भारत और रूस की मदद से बनाई गई है, इसका हाल ही के अंदर परीक्षण किया गया है और इसकी मारक क्षमता जो है वो लगभग 400 किलोमीटर बताई जा रही है। पुरी में सीमित भक्तों के साथ निकली भगवान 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 जगन्नाथ की रथ यात्रा। तो जो कोणार्क सूर्य मंदिर है वो उड़ीसा के अंदर स्थित है और इसके साथ में जगन्नाथपुरी के अंदर ये जो है भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा, इसको उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा हरी झंडी दे दी गई है। नौसेना की नई पनडुब्बियों में नहीं होगा स्वदेशी एआईपी।
तो एयर प्रोपल्शन सिस्टम जो है वो अब स्वदेशी मतलब डीआरडीओ ने जो विकसित किया था उसका इस्तेमाल ना करके जो बाहर से हम लोग आयात करेंगे, इंपोर्ट करेंगे, उसका इस्तेमाल अब सबमरीन्स के अंदर किया जाएगा। पृथ्वी के वायुमंडल से आज या कल टकरा सकता है शक्तिशाली सोलर जो तूफान है वो टकरा सकता है। सोलर जो स्टॉर्म है इसका मीन्स होता है कि सूर्य के ऊपर जो भी इलेक्ट्रॉनिक वेव्स हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, वो काफी मात्रा में बढ़ने लग जाती है, जिससे पृथ्वी के ऊपर जो वेव्स हैं या हम लोग कहें स्पेक्ट्रम जो है वो काफी डिस्टर्ब होता है। चाहे हम लोग इंटरनेट का यूज करें, मोबाइल का यूज करें या फिर अदर कोई भी डिवाइसेस यूज करें तो उसमें प्रॉब्लम आने लगती है। StudyGlows पर पर्सनालिटी डेवलपमेंट के बहुत ही बेहतरीन कोर्सेज अवेलेबल है और खास तौर पर फीमेल्स के लिए बहुत ही बेहतरीन कोर्सेज अवेलेबल करवा दिए गए हैं। यदि आप लोग सिड 50 इस कोड का यूज करेंगे तो आपको 50% डिस्काउंट जो है वो भी अवेल करा, करा दिया जाएगा। आप लोगों के लिए NCERTs के, बैंकिंग के और करंट अफेयर के कोर्सेज जो है वो हमारी StudyGlows लर्निंग ऐप जो है उसको आप लोग डाउनलोड कीजिएगा और वहां पर आप ये सभी कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। आप मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, जो भी आपकी क्वेरीज हो वो मुझे पूछ सकते हैं, या फिर यहां तक कि आप जो चीज पढ़ रहे हैं, जो हम लोग करंट अफेयर का सेशन ले रहे हैं, यदि आप लोग इसमें कुछ बदलाव चाहते हैं, यदि आप लोग कहते हैं कि जैसे न्यूज हम लोग सेशन में लेते हैं स्टार्टिंग में, उसको यदि समाप्त करके क्वेश्चंस की क्वांटिटी बढ़ा दें तो ये भी किया जा सकता है। आप लोगों के जो भी सजेशन हो वो मुझे इंस्टा पर आप लोग मैसेज कर सकते हैं। इसके साथ में ही लेक्चर की pdf जो है वो आप लोगों को विद आंसर्स टेलीग्राम चैनल के ऊपर अवेलेबल करवा दी जाएगी और जो भी क्वेश्चंस हम लोग करते हैं उसके क्विज जो है वो टेलीग्राम चैनल के ऊपर अवेलेबल रहते रहते हैं, तो वहां पे जाकर आप लोग उसे अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए 13 जुलाई की करंट अफेयर को हम लोग एक बार रिवाइज कर लेते हैं। कोरोना महामारी के दौरान एक संक्रमित व्यक्ति कितने लोगों को संक्रमित कर सकता है, तो इसके लिए आर फैक्टर को यूज किया जाता है। दुनिया की सबसे सस्ती फंगस टेस्ट किट जो है उसका नाम है डायग्नोस और म्यूकोरमाइकोसिस डिटेक्शन किट जो है ये है। ट्विटर के द्वारा भारत में किस स्थायी शिकायत अधिकारी की नियुक्ति की गई है, तो वो है विनय प्रकाश। कोरोना से मृतकों की विधवाओं की आर्थिक मदद करने के लिए विधवा समर्थन योजना आसाम सरकार के द्वारा चलाई गई है। हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा एक नया विभाग स्वदेशी आस्था और संस्कृति विभाग का निर्माण किया गया है, तो वो है आसाम। भारतीय मूल की शिरीषा बांदला ने रिचर्ड ब्रायंस के साथ में कौन सा अंतरिक्ष जो यान है इससे यात्रा की है, तो वो है वर्जिन गैलेक्टिक। सुप्रीम कोर्ट की पूर्व जज और बॉम्बे हाई कोर्ट की पहली महिला जज जो हैं वो हैं सुजाता मनोहर, जिनको अमेरिका के द्वारा सम्मानित किया गया है। विश्व के नंबर एक खिलाड़ी नोवाक जोकोविच ने विंबलडन का छठवां खिताब और बीसवां ग्रैंड स्लैम इन्होंने जीता है। कोपा अमेरिका कप जो है वो 28 साल के बाद अर्जेंटीना ने जीत लिया है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में Q3 ranking में जापान शीर्ष स्थान पर है। हाल ही में 12 जुलाई को कौन सा दिवस मनाया गया है, तो वो है मलाला डे।
विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट 2021 में महिला सिंगल्स का खिताब जो है वो एशले बार्टी ने जीता है। Ramayana of the Shri Guru Gobind Singh, ये जो पुस्तक है वो बलजीत सिंह, बलजीत कौर जो तुलसी हैं इनके द्वारा लिखी गई है। भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय मतलब ministry of heavy industries and public enterprises जो है इसका नाम बदलकर हैवी इंडस्ट्रीज मिनिस्ट्री कर दिया गया है। डब्ल्यूडब्ल्यूएफ और यूएनडीपी की रिपोर्ट के अनुसार 35% बाघ जो है वो संरक्षित क्षेत्र के बाहर रहते हैं। ये कल का हमारा StudyGlows क्वेश्चन था कि विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2021 के व्यक्तिगत स्पर्धा में किस भारतीय महिला तीरंदाज ने स्वर्ण पदक जीता है, तो वो कौन है? दीपिका कुमारी हैं। चलिए आज है 14 ऑफ जुलाई और बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर की शुरुआत हम लोग करने जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन बड़ा ही बेहतरीन है और काफी इंपॉर्टेंट भी है कि दिल्ली विश्वविद्यालय में बांग्लादेश से अच्छे संबंध स्थापित करने हेतु एक नया इंस्टीट्यूशन जो है इसकी स्थापना की गई है। तो नाम जो है वो यहाँ पर देखिए आप लोग काफी कंफ्यूजन वाले हैं। तो बंग बंधु जो चेयर है इसकी स्थापना की गई है, इस नाम पर आप लोग गौर फरमाना क्योंकि यदि चैम्बर यदि आता है तो वहां पर वो गलत हो जाएगा। चेयर जो है वो आप लोगों को यहाँ पे करेक्ट करना है। बंग बंधु का मीन्स हम लोग समझ लेते हैं। देखिए बांग्लादेश को जो आजादी मिली थी वो 1971 के अंदर मिली थी और शेख मुजीबुर रहमान जो थे वो इस समय क्या थे, प्रधानमंत्री थे। तो शेख मुजीबुर रहमान जो थे इनको बांग्लादेश का मुक्तिदाता कहा जाता है और इन्हीं को कहा जाता है बंग बंधु और इन्हीं के नाम पर बंग बंधु चेयर जो है इसकी स्थापना की गई है। तो ये है काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट। चलिए बढ़ते हम लोग आगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ICCR to set up chair at Delhi University to honour founding father of Bangladesh. तो फादर ऑफ बांग्लादेश कौन है? शेख मुजीबुर रहमान है। देखिए छोटी सी स्टोरी जो है वो शेख मुजीबुर रहमान की मैं आप लोगों को बताता हूं। तो आ, बांग्लादेश को इंडिपेंडेंस जो थी वो 1971 के अंदर मिली थी और उस समय शेख मुजीबुर रहमान क्या थे, यहाँ के प्रधानमंत्री थे। देखिए 1971 के अंदर स्वतंत्रता तो मिली, लेकिन इसके बाद में ही 1975 के अंदर शेख मुजीबुर रहमान की 15 अगस्त 1975 को हत्या कर दी गई थी और इसीलिए जिस दिन भारत अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है उस दिन बांग्लादेश जो है वो शोक दिवस के रूप में मनाता है। अब इनकी हत्या क्यों कर दी गई थी? क्योंकि 1974 में इंदिरा गांधी और शेख मुजीबुर रहमान के बीच में एक सीमा समझौता होता है और उस सीमा समझौते से कई सैनिक विद्रोही जो थे वो नाराज थे और इसी के चलते शेख मुजीबुर रहमान की क्या कर दी जाती है, हत्या कर दी जाती है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आईसीसीआर की सबसे पहले फुल फॉर्म देखिए, Indian council for cultural relation जो है ये इसकी फुल फॉर्म है और इसके साथ में डीयू मतलब दिल्ली यूनिवर्सिटी जो है इसने क्या किया है, टाई अप किया है, एमओयू साइन किया है, जिसके तहत तहत भारत और बांग्लादेश के बीच में भारत और बांग्लादेश के बीच में जितने भी कल्चरल रिलेशंस हैं और जो भी रिलेशंस हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस हैं, उनको मेंटेन करने के लिए इस चेयर की स्थापना की गई है।
चलिए और देखते हैं इसके बारे में। यहां आप लोग देख सकते हैं the chair will focus on the Indo Bangladesh common cultural heritage and subject like to anthropology, Buddhist studies जो है इसको प्रमोट किया जाएगा, geography, history, modern India languages जो है इनको प्रमोट किया जाएगा, म्यूजिक है, फाइन आर्ट्स है, पॉलिटिकल साइंस है और इंटरनेशनल रिलेशन जो है, इन सभी के कोर्सेज जो है वो वहां पर अवेलेबल रहेंगे, बुक्स अवेलेबल रहेंगी, तो सारी फैसिलिटी जो है वो इनके लिए अवेलेबल करवा दी जाएगी। देखिए 1971 से पहले ये तो था कौन सा, वेस्टर्न पाकिस्तान, और ये था ईस्टर्न पाकिस्तान, ठीक है। तो यहां पर ईस्टर्न पाकिस्तान जो है ये पाकिस्तान से इनडायरेक्टली कनेक्टेड था। तो यहां से ये जो रास्ता है, जैसे यहां पे हम लोग कहते हैं पाक वाटर स्ट्रेट, पाक जल संधि, तो एक पाकिस्तान को दूसरे पाकिस्तान से जोड़ने के नाम पर ही पाक वाटर स्ट्रेट जो है वो इसका नाम रखा गया है। तो बांग्लादेश जो है वो 1971 के अंदर आजाद हुआ। किससे आजाद हुआ था? पाकिस्तान से इसको आजादी मिली थी। चलिए हम लोग बात कर रहे थे कि दोनों देशों के बीच में सीमा समझौता हुआ था 1974 में, और वही सीमा समझौता जो है वो 2015 के अंदर सोवे संविधान संशोधन के रूप में परिणत हुआ था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, और उसके तहत टोटल 162 जो एनक्लेव्स थे वो आपस में ट्रांसफर किए गए थे। 111 जो थे वो तो थे इंडिया के और 51 जो थे वो थे बांग्लादेश के। तो दोनों आपस के अंदर क्या हुए थे, यहां पर ये शिफ्ट किए गए थे, एक दूसरे से ट्रांसफर जो थे इनको किया गया था। तो टोटल जो लैंड है वो काफी ज्यादा यहां पर एक दूसरे के साथ जो थी वो क्या की गई थी, बाउंड्री जो थी उसको शेयर किया गया था। तो आप लोग 100 जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है उसको जरूर याद रखिएगा। देखिए भारत और बांग्लादेश के बीच में एक द्वीप है, वो उसका नाम है न्यू मूर आइलैंड। तो न्यू मूर आइलैंड जो है इस पर अभी वर्तमान में किसका अधिकार है, भारत का अधिकार है, लेकिन ये जो है वो अब डूब चुका है। ये जो आइलैंड है भारत और बांग्लादेश के बीच में विवादित था। आप लोग को पता होगा तीन बीघा गलियारा, तीन बीघा जो गलियारा है, तीन बीघा कॉरिडोर, ये भी भारत और बांग्लादेश के बीच में क्या है, विवादित है। इसके साथ में ही एक आइलैंड और है, वो है कच्चा तीवू। तो कच्चा तीवू जो है वो भारत और श्रीलंका के बीच में क्या है, विवादित है, लेकिन भारत ने अब जो है कच्चा तीवू को किसको दे दिया है, श्रीलंका को दे दिया है। लेकिन ये भी जो है वो अब काफी ज्यादा डूब चुका है, पानी के अंदर जो है ये आइलैंड डूब चुका है। अभी हम लोग बात कर रहे थे पाक वाटर स्ट्रेट की, तो देखिए यहां पर लिखा हुआ है पाक वाटर स्ट्रेट, यह है जाफना आइलैंड, यह है रामेश्वरम, ठीक है। तो सबसे अंतिम जो है वो आता है कौन सा, रामेश्वरम आता है। भारत और बांग्लादेश के बीच में जो ट्रेन चलती हैं, जैसे हम लोग बात करें मैत्री एक्सप्रेस की, ठीक है, मैत्री एक्सप्रेस ट्रेन जो है वो किसके बीच में चलती है? भारत और बांग्लादेश के बीच में। इसके साथ में ही दो और ट्रेन जो हैं वो भारत और बांग्लादेश के बीच में चलती है। तो, तो टोटल जो है वो तीन ट्रेन जो है वो रन होती है बिटवीन इंडिया एंड बांग्लादेश। दो ट्रेन कौन सी है उनका नाम जो है वो मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। देश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी प्रोजेक्ट जो है वो एनटीपीसी के द्वारा, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन जो है इसके द्वारा कहां पर स्थापित किया गया है? तो लद्दाख के अंदर जो है वो इसको स्थापित किया गया है। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट क्यों है वो देखने की बात है। देखिए यहां पर सबसे पहले इसका मीन समझने की जरूरत है कि व्हाट इज ग्रीन हाइड्रोजन, ये तो मैं भी आप लोगों को समझा देता हूं। लेकिन ये जो एनटीपीसी कंपनी है इसका टारगेट है कि 2032 तक 2032 तक 60 गीगावाट, कितना? 60 गीगावाट जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी को प्रोड्यूस करना है। लेकिन ये भी तो सोचने की बात है कि एनटीपीसी के द्वारा ऐसा कदम क्यों उठाया जा रहा है। देखिए आप लोगों ने एक टर्म सुनी होगी सीएसआर, कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी। इसके तहत जो भी कंपनी तीन सालों तक लगातार प्रॉफिट में है तो उसकी सीएसआर जो है रेस्पॉन्सिबिलिटी वो काफी बढ़ जाती है और उसको अपने प्रॉफिट का कुछ परसेंट या हम लोग कहें कि लगभग दो से तीन परसेंट जो है वो सोशल एक्टिविटीज के अंदर खर्च करना पड़ता है। इसीलिए ये पीएसयूज जो हैं कॉर्पोरेट जैसे रिलायंस वगैरह है, ये समाज सेवा के क्षेत्र के अंदर काफी पैसा खर्च करती हैं। ठीक है, तो जो लद्दाख है, लद्दाख के लेह क्षेत्र के अंदर सोलर ट्री जो है इसको भी स्थापित किया जाएगा। सोलर ट्री जो है इनको भी स्थापित किया जाएगा। इसके साथ में ही यहां पर पांच हाइड्रोजन की जो बसें हैं, पांच हाइड्रोजन बसेस जो है उनको रन किया जाएगा और एक सोलर प्लांट जो है इसको भी स्थापित किया जाएगा। तो काफी अच्छा प्रोजेक्ट जो है ये चलाया गया है। और ये जो है लेह है जिसकी बात की जा रही है, ये भारत का पहला ऐसा शहर होगा जहां पर ग्रीन हाइड्रोजन की शुरुआत की जाएगी। तो यहां पे हम लोग देख सकते हैं कि आरटीपीसी सॉरी एनटीपीसी जो है उसकी एक कंपनी है आरईएल, मतलब रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड जो है, इसके तहत ये जो ग्रीन हाइड्रोजन है इसको यहां पर स्थापित किया जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि ग्रीन हाइड्रोजन जो है इसको प्रोड्यूस कैसे किया जाता है। चलिए यहां पे आप लोग देख सकते हैं कि ऑफशोर मतलब समुद्री किनारे, समुद्री किनारे से थोड़ा सा दूर जो है वो यहां पर विंड एनर्जी का एक प्लांट लगा है। इस विंड एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी और इलेक्ट्रिसिटी जो प्रोड्यूस हुई है इसको इस इलेक्ट्रोलाइट के अंदर भेजा जाएगा। जैसे हम लोग बात करें कि H2O2 जो होता है इसमें से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अलग करने के लिए इलेक्ट्रोलाइट सिस्टम जो है उसका यूज किया जाएगा और उसका यूज करने के लिए इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत पड़ती है और वो इलेक्ट्रॉन जो है वो इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू जो है प्रोवाइड कराई जाएंगी और वो इलेक्ट्रिसिटी विंड एनर्जी के द्वारा क्या की जाएगी, प्रोड्यूस की जाएगी। और जैसे ही यहां पर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को अलग किया जाएगा तो हाइड्रोजन को जो है वो सिलेंडर्स के अंदर क्या कर दिया जाएगा, यहां पर क्या कर दिया जाएगा, स्टोर कर दिया जाएगा। और फिर इसका जो यूज किया जाएगा वो जीरो कार्बन हीटिंग जो होम्स हैं इनके अंदर इसको क्या किया जाएगा, यूज किया जाएगा। तो हम लोग कह सकते हैं कि लद्दाख को कार्बन न्यूट्रल बनाने के लिए ही ये सारे प्रयास जो हैं वो किए जा रहे हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि एनटीपीसी की आरईएल, अभी मैंने फुल फॉर्म बताई थी, रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड जो है a hundred percent subsidiary of NTPC signed a MOU with the Union Territory of Ladakh to set up the country's first green hydrogen mobility project in region. ठीक है, तो ये भारत का कैसा होगा, पहला ये प्रोजेक्ट होगा। चलिए यहां पे आप लोग देख सकते हैं कि एनटीपीसी का टारगेट है कि 2032 तक 60 गीगावाट जो है उस एनर्जी को प्रोड्यूस करना है। क्या आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि भारत का जो टारगेट है, भारत का टारगेट रिन्यूएबल एनर्जी को प्रोड्यूस करने का वो 2030 तक कितना है? ये मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। यहां तक कि एनटीपीसी ने रिसेंटली भारत का सबसे बड़ा जो फ्लोटिंग जो सोलर प्रोजेक्ट है 10 मेगावाट का, उसको विशाखापट्टनम के अंदर क्या किया है, रिसेंटली इनॉग्रेट भी किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। हाल ही में बैड बैंक की स्थापना को किस स्थान पर मंजूरी दी गई है? तो मुंबई के अंदर जो है वो बैड बैंक्स को क्या दी गई है, मंजूरी दी गई है। अभी हम लोग समझते हैं कि ये बैड बैंक जो है वो क्या होते हैं, लेकिन बैड बैंक को दूसरे नाम से भी हम लोग जानते हैं, इसको हम लोग कहते हैं N A R C L. N A R N A R C L की फुल फॉर्म क्या है? वो है national national assets reconstruction company limited. ये इसकी फुल फॉर्म है। बैड बैंक जो है इसका दूसरा नाम है। ठीक है, अब जो है इसके पहले, इसके पहले जो एमडी बनाए जाएंगे, ठीक है, इसकी स्थापना मुंबई में की जाएगी। पहले जो एमडी हैं वो बनाए जाएंगे पद्म कुमार माधवन नायर। याद रखना, पद्म कुमार, पद्म कुमार माधवन नायर जो है, माधवन नायर, ये क्या बनाए जाएंगे, इस बैड बैंक के एमडी बनाए जाएंगे। और इसके डायरेक्टर जो हैं, डायरेक्टर्स वो कितने होंगे, कुल तीन डायरेक्टर जो है वो बनाए जाएंगे। हम लोग कहें कि इस बैड बैंक के मेंबर्स रहेंगे। सबसे पहले है कौन, सबसे पहले है सुनील मेहता। सुनील मेहता का आप लोगों ने नाम सुना होगा कि ये जो हैं वो इंडियन बैंकिंग जो एसोसिएशन है उसके क्या हैं, ये चीफ हैं। इसके बाद में है सुकुमार नायर। सुकुमार नायर जो हैं ये इस, ये किसके हैं, ये एसबीआई के डेप्यूटी जो चेयरपर्सन है वो हैं। इसके साथ में अजीत कृष्णन, याद रखना, इसके साथ में ही अजीत कृष्णन जो हैं वो किसके हैं, केनरा बैंक के।
केनरा बैंक जो है इसके क्या है, ये सीईओ हैं, तो तीन जो हैं वो इसके मेंबर लिस्ट के अंदर है। चलिए अब हम लोग समझ लेते हैं कि यहां पर बैड बैंक्स क्या होते हैं। तो a bad bank is set up with the purpose of buying the other banks bad loans at the market price with the significant unsuccessful assets. यहां पे देखिए कि जो भी बैड लोन्स होते हैं, या फिर आप लोग इसके लिए दूसरी टर्म समझिए एनपीए, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट जो होते हैं उनको परचेज जिस बैंक के द्वारा किया जाता है वो होता है बैड बैंक, और मार्केट प्राइस पर इस इन एनपीएस को परचेज किया जाता है। और बैड, बैड बैंक क्या करता है, इसको वापस से, वापस से इनको क्या करता है, रिकॉल करता है इन बैड लोन्स को। तो बैड बैंक आप लोग समझ गए। एनपीए समझिए कि यदि कोई, आ, किसी व्यक्ति ने कोई लोन लिया है और उस लोन की किस्त या फिर लोन का जो पेमेंट है वो यदि 90 दिनों तक वो नहीं चुकाता है, रीपेमेंट नहीं करता है, कोई भी उसकी इंस्टॉलमेंट है या फिर इंटरेस्ट है, तो फिर उसको एनपीए में काउंट करना शुरू कर दिया जाता है। चलिए यहां पे हम लोग देख सकते हैं कि the NPA that will be transferred to the NARC। तो यहां पे आप लोग देख सकते हैं वीओवीएल, यानी कि ये डिबेंचर्स हैं, कंपनीज हैं, इनके ये जो बैड लोन्स हैं इनको कहां पर ट्रांसफर किए जाएंगे, बैड बैंक्स के अंदर इनको ट्रांसफर किए जाएंगे। रिसेंटली आरबीआई के द्वारा एक रिपोर्ट थी जो कि ये बताती है कि सितंबर 2021 तक जो डेट है वो 13.5% तक इसको लेकर आना है। यदि मान लीजिए कि 15% को जैसे ही क्रॉस करता है तो ये बहुत ही, ये बहुत ही ज्यादा एनपीए बढ़ने की खबर होती है। तो हम लोग कह, कह सकते हैं कि इकोनॉमी के ऊपर काफी बर्डन बढ़ना शुरू हो जाता है। तो इसको सेट करना है 13.5% तक। चलिए बढ़े हम लोग आगे। यहां पे आप लोग देखिए कि रिसेंटली नेपाल का जो सुप्रीम कोर्ट है उसकी द्वारा एक आदेश दिया गया है। उस आदेश में यह कहा गया है कि शेख बहादुर देउबा जो हैं इनको क्या बनाया जाए, प्रधानमंत्री बनाया जाए। लेकिन क्वेश्चन ये है कि यहां पर किस रिट का यूज किया जाए, किया गया है। देखिए आप लोग इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो रिट पढ़ते हैं वो आर्टिकल 32 में पढ़ते हैं और एक पढ़ते हैं आर्टिकल 226 में। तो आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट और आर्टिकल 226 के तहत हाई कोर्ट जो है वो रिट जारी करते हैं। आर्टिकल 32 में सुप्रीम कोर्ट जो है वो पांच प्रकार की, जबकि हाई कोर्ट जो है वो छह प्रकार के रिट जारी कर सकता है। ठीक इसी प्रकार जो नेपाल का कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें भी रिट का प्रावधान है और वहां पर रिट जो है वो बिल्कुल भारत की तरह ही है। और वहां पर जो रिट जारी की गई है वो है कौन सी, मैंडेमस। और मैंडेमस को हिंदी में कहा जाता है परमादेश। परमादेश जो है ये इसको कहा जाता है। मतलब जब सुप्रीम कोर्ट जो है कोई हायर अथॉरिटी किसी दूसरी अथॉरिटी को आदेश देती है कि आपको ये काम करना है, तो वैसे ही सुप्रीम कोर्ट ने यहां की सरकार जो है इसको ये आदेश दिया है कि आपको प्रधानमंत्री को नियुक्त करना है, तो इसे हम लोग कहते हैं मैंडेमस।
ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हैबियस कार्पस लिखा हुआ है। जैसे हैबियस कार्पस है, सर्शियोरी है, प्रोहिबिशन है, ये सारे टर्म जो हैं ये तो आप लोग समझते होंगे। ठीक है, जैसे हैबियस कार्पस की है, किसी व्यक्ति को बेवजह जो है या निराधार जो है उसको अरेस्ट कर लिया गया है पुलिस के द्वारा और फिर उसे छुड़ाने के लिए जो रिट जारी की जाती है वो है हैबियस कार्पस। ठीक है, यहाँ पर आप लोग देखिए सर्शोरी, प्रोहिबिशन, इनका मतलब आप लोग समझते होंगे, ज्यादा डेप्थ में भी हम लोग यहाँ पर नहीं जाएंगे। बेसिकली ये है कि किसी भी व्यक्ति के ह्यूमन राइट्स का जब वायलेशन होता है तो फिर वो डायरेक्ट हाई कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। तो जब वो सुप्रीम कोर्ट जाता है तो certiorari, prohibition, habeas corpus, mandamus और क्यू वारंटो, ये पांच प्रकार के रिट जो है वो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जारी की जा सकती है। जबकि यहाँ पर हाई कोर्ट की एक अलग रिट जो है छठवीं प्रकार की वो होती है कौन सी, इनजंक्शन जो है ये रिट होती है, मतलब अंतरिम राहत जो है ये हाई कोर्ट की एक अलग से रिट होती है। चलिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि मैंडेमस जो रिट है वो जारी की गई है नेपाल के सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। देखिए ये ये जो एक तरीके से तमाशा ही जो है वो काफी लंबे समय से चला हुआ आ रहा था। केपी शर्मा ओली जो हैं, केपी शर्मा ओली ये कहीं ना कहीं अलाइन है किसकी तरफ, चाइना की तरफ। तो चाइना जैसे कहता है वैसे का वैसा ये केपी शर्मा ओली करते हैं। तो शेर बहादुर देउबा का यहां पर प्रधानमंत्री बनना कहीं ना कहीं भारत के लिए एक अच्छी खबर भी है। तो यहां हम लोग बात करें कि इनका संबंध जो है, जिस पार्टी के ये प्रेसिडेंट हैं वो है नेपाली कांग्रेस, और इसके जनरल सेक्रेटरी, फाउंडर वगैरह ये आप लोग देख सकते हैं। जानना चाहे तो ज्यादा इंपॉर्टेंट ये नहीं है, लेकिन इनका संबंध जो है वो कौन सी से है, नेपाली कांग्रेस से इनका संबंध है। यदि हम लोग बात करें नेपाल के फेडरल सिस्टम के बारे में तो यहाँ पर एक फेडरल पार्लियामेंट है और उसका जो टाइप है वो है कौन सा, बाई कैमरल। बाई कैमरल में दो हैं, एक तो है नेशनल असेंबली और दूसरा है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, और इसको फाउंड किया गया था 5 मार्च 2018 को। तो रिसेंटली जो है वो ये भी अस्तित्व में आई है और यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं वो है विद्या देवी भंडारी, और 29 अक्टूबर 2015 को इन्होंने अपना पद संभाला था। वाइस प्रेसिडेंट जो हैं वो हैं नंद किशोर पुन जो हैं वो वाइस प्रेसिडेंट हैं। Chairman of national assembly Ganesh Prasad Timilsina है। Speaker of house of representative Agni Prasad Sapkota है। ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। यहाँ पर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो है उसमें 275 सीट्स हैं और यहीं पर जो है वो मेजोरिटी शो करनी पड़ती है यदि किसी व्यक्ति को प्रधानमंत्री बनना है। नेशनल असेंबली में जो सीट्स हैं वो कितनी है, 59 सीट जो हैं वो यहां पर है। तो यहां पर आप लोग वोटिंग का मेथड भी देख सकते हैं। फर्स्ट पास द पोस्ट मतलब अग्रता ही विजेता, जिसने ज्यादा वोट जीते हैं वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के अंदर क्या बनता है, लीडर बनता है। जबकि नेशनल असेंबली में भारत की राज्यसभा की तरह ही है, सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग मेथड है। और यहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर टोटल 35 पार्ट्स हैं। भारत में कितने हैं? 22 पार्ट है, जबकि यहाँ पर 308 आर्टिकल है। भारत के अंदर तीन सौ पिचानवे, थ्री नाइंटी फाइव आर्टिकल्स हैं, 9 शेड्यूल है और भारत के अंदर 12 शेड्यूल्स हैं। ठीक है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 598 मेंबर जो हैं वो यहाँ पर हैं, जबकि भारत में कितने होते हैं? भारत में होते हैं 545 मेंबर जो हैं वो एट प्रेजेंट के अंदर है। यहाँ पर 7 बार जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन बन चुका है, 1948 में, 51 के अंदर, 59, 62, 90 और 2007 के अंदर यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन बन सक, बन चुका है। देखिए भारत और नेपाल के बीच में काला पानी जो विवाद है वो भी काफी ज्यादा एक बार के लिए हुआ था 2019 के अंदर। जैसे काला पानी है, लिम्पियाधुरा है, ये जो है भारत और नेपाल के बीच में बेसिकली भारत जो है वो इन विवादों को नकारता है, लेकिन बांग्लादेश सॉरी नेपाल जो है वो बार-बार इन चीजों को उजागर करता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व प्रसिद्ध केसरिया बौद्ध स्तूप भारी वर्षा के कारण बाढ़ में जलमग्न हो गया है, तो ये किस राज्य के अंदर है? तो ये बिहार के अंदर स्थित है और ये जो है किस नदी पर है? वो है गंडक नदी के ऊपर। तो काफी ज्यादा बाढ़ आने के कारण यहाँ पर ये क्या हो गया है? जलमग्न हो गया है। देखिए इस स्तूप की खोज जो है, ये जो आप लोग स्तूप देख रहे हैं केसरिया, इसको 1998 के अंदर क्या किया गया था? खोजा गया था। और ये दुनिया का सबसे ऊंचा और सबसे बड़ा, सबसे ऊंचा है और सबसे बड़ा जो है वो स्तूप है। इसकी जो ऊंचाई है वो कितनी है? लगभग 150 फीट जो है ये इसकी ऊंचाई है। तो सोचकर देखिए आप कि इतना ऊंचा होने के बावजूद भी ये जलमग्न हो रहा है। और इसका जो निर्माण है वो वैशाली के जो लिच्छवी वंश थे, वैशाली, वैशाली के जो लिच्छवी थे उन्होंने क्या किया था, इन्होंने इसका निर्माण किया, किया था। तो आप लोग जब बौद्ध का चैप्टर पढ़ते हैं तो वहां पर भी ये लिच्छवी वंश जो हैं इनके फादर का संबंध इसी वंश से था। चलिए देखते हैं हम लोग आगे कि जो गंडक रिवर है इसको आप लोग देख सकते हैं कि गंगा की ये ट्राइब्यूटरी है और लेफ्ट साइड से मिलने वाली नदी है। कोसी नदी को बिहार का जो है वो शोक कहा जाता है क्योंकि इसमें लगातार जो है वो बाढ़ आती रहती है, इसलिए इसको बिहार का शोक कहा जाता है। जबकि दामोदर जो है वो किसका है? वो है बंगाल का शोक दामोदर को कहा जाता है। तो गंगा की और भी ट्राइब्यूटरीज यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, घाघरा है, गंडक है, ठीक है, फिर आप लोग देख सकते हैं बागमती है, फिर कमला है, कोसी है, महानंदा है, सोन है, पुनपुन है, काफी सारी जो है वो ट्राइब्यूटरीज है किसकी, ये है गंगा की। चलिए, कोरोना का वेरिएंट का नामकरण किस भाषा के आधार पर किया जाता है? तो यहाँ पर जो है ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये किया जाता है किसके, ग्रीक भाषा के आधार पर किया जाता है। देखिए अब तक जो वेरिएंट्स मिले हैं उनकी संख्या है कुल ग्यारह, ग्यारह वेरिएंट अब तक मिल चुके हैं। जैसे हम लोग बात करें कि जैसे सबसे पहला था अल्फा, तो अल्फा की यदि हम लोग बात करें तो अल्फा वेरिएंट जो था इसका वेरिएंट कौन सा था, बी वन वन सेवन, और ये कहां मिला था, यूके के अंदर मिला था। अल्फा के बाद था फिर क्या था, बीटा, तो बीटा जो था ये था बी वन थ्री फाइव वन, और ये कहां मिला था, साउथ अफ्रीका के अंदर मिला था। अल्फा बीटा और फिर आएगा कौन सा, गामा, अल्फा बीटा और फिर आएगा गामा। गामा के लिए था पी वन, और पी वन जो मिला था वो कहां मिला था, ब्राजील के अंदर ये मिला था। और यदि हम लोग भारत की बात करें अल्फा बीटा गामा और डेल्टा, तो डेल्टा का वेरिएंट कौन सा था, बी वन सिक्स सेवन टू, ये जो था ये कहां मिला था, इंडिया के अंदर सबसे पहले मिला था, और इसको क्या नाम दिया गया है, डेल्टा नाम दिया गया है। तो भारत के अंदर डेल्टा और कप्पा जो है ये दो वेरिएंट है। देखिए ग्रीक लैंग्वेज की यदि हम लोग बात करें तो इसमें जो लेटर्स होते हैं वो टोटल 24 लेटर्स होते हैं, अल्फाबेट्स होते हैं, और उन्हीं के आधार पर इनका नाम रखा जाता है। तो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो भी म्यूटेशन होते हैं, म्यूटेशंस, उनके आधार पर इनका नाम जो है वो रखा जाता है, ठीक है। और बेसिकली ये जो स्पाइक प्रोटीन आप लोग देख रहे हैं इन्हीं के अंदर क्या होता है, म्यूटेशन जो है वो स्टार्ट होता है। यहाँ पे आप लोग देखिए कि ये जो वेरिएंट्स हैं अभी मैंने आप लोग को बताया है, अल्फा बीटा गामा और डेल्टा जो है ये इंडिया, ब्राजील, साउथ अफ्रीका और यूके के अंदर फैलना शुरू हुए थे। दिव्यांगों को मुफ्त कृत्रिम अंग लगाने के लिए किस राज्य में मोबाइल वैन जो है वो चलाई गई है? गलती से इसका आंसर जो है वो आप लोग जयपुर मत कर देना, क्योंकि गुजरात के अंदर जो है वो वैन चलाई गई है, जबकि इस फुट का नाम जो है मतलब कृत्रिम अंग, जयपुर फुट की यहां पर बात की जा रही है। और जयपुर फुट जो है इसको जो इन्वेंट किया था वो पीके सेठी के द्वारा किया गया था। तो पीके सेठी को जो है वो यहाँ पर इन इसका श्रेय दिया जाता है। तो गुजरात के अंदर एक वैन जो है, वैन जो है मोबाइल वैन, वो क्या करेगी, वो जो भी डिसेबल पर्सन है उनके पास जाएगी और वहां पर उनको क्या करेगी, ये आर्टिफिशियल ऑर्गन जो है ये वहां पर उनको लगा देगी। चलिए जयपुर फुट की हम लोग बात करें तो 1961 के अंदर डॉक्टर पीके सेठी जो हैं वो ऑर्थोपेडिक सर्जन थे एसएमएस हॉस्पिटल के अंदर, और उन्होंने ही राम सी शर्मा के साथ में मिलकर इनको क्या किया था, जयपुर फुट को इन्वेंट किया था। तो कई बार एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। दुनिया का सबसे बड़ा नदीय द्वीप कौन सा है जो विलुप्त की कगार पर है? तो वो है माजुली द्वीप। तो माजुली द्वीप ये विलुप्त क्यों होता जा रहा है, तो इसका आंसर जो है वो हम लोगों को इस डायग्राम के अंदर मिलेगा। देखिए ब्रह्मपुत्र जो रिवर है वो यहाँ एक ग्लेशियर से निकलती है, ठीक है, वो कौन सा है, यार लुंगडुंग जो ग्लेशियर है यहां से निकलता है। और ग्लेशियर आप लोगों को पता है कि क्लाइमेट चेंज होने के कारण ग्लेशियर जो है वो लगातार पिघलते जा रहे हैं, और ग्लेशियर के पिघलने से ये जो ब्रह्मपुत्र रिवर है इसका जो फ्लो है वो काफी बढ़ चुका है और इसका लेवल जो है वो भी काफी बढ़ चुका है। इसलिए ये जो माजुली आइलैंड है इसके कई गांव जो हैं वो अब डूबते जा रहे हैं। इसलिए हो सकता है कि कुछ समय, अभी तो नहीं लेकिन कुछ समय पश्चात जो है ये माजुली आइलैंड पूरी तरीके से जलमग्न हो जाए। और रिसेंटली आपको पता होगा कि माजुली आइलैंड जो है इसको असम का एक डिस्ट्रिक्ट जो है वो भी अनाउंस वो भी अनाउंस कर दिया गया था। चलिए बढ़े हम लोग आगे। यहां पे आप लोग देखिए कि कोगु नाडु क्षेत्र जो है इसको किस राज्य से अलग करके नया संघ राज्य क्षेत्र मतलब यूनियन टेरिटरी जो है वो बनाने की मांग उठ रही है, तो वो किया जा सकता है तमिलनाडु से। देखिए लेकिन यहाँ के तमिलनाडु के जो लीडर्स हैं वो इस चीज का विरोध कर रहे हैं कि नहीं, इसको यूनियन टेरिटरी नहीं बनाया जाना चाहिए, लेकिन काफी लोग जो हैं वो इसकी डिमांड कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोग देखिए ये है तमिलनाडु का मैप और तमिलनाडु के मैप में ये जो वेस्टर्न साइड है यहाँ पर कोगु नाडु क्षेत्र स्थित है, ठीक है। तो इसी कोगु नाडु क्षेत्र के अंदर यहां पर आप लोग देखिए इरोड, तो इरोड हल्दी जो है जिसको जीआई टैग दिया गया है वो भी इसी क्षेत्र के अंदर स्थित है। लेकिन सोचने की बात है कि ये मांग जो है वो क्यों उठ रही है? वो इसीलिए उठ रही है क्योंकि कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि बजट का अलोकेशन जो है वो उन सिटीज पर ज्यादा होता है जो उनको रेवेन्यू देती है, लेकिन जहां से रेवेन्यू नहीं आता वहां पर बजट का अलोकेशन भी कम होता है। और ये मांग है किसकी, कोगु नाडु की, कि यहां पर जो है वो बजट जो है वो पूरी तरीके से डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो पाता है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं वेस्टर्न साइड के अंदर है इरोड का, मैंने आप लोग को बता ही दिया है कि यहाँ की हल्दी जो है उसको जीआई टैग भी मिल चुका है, ठीक है। तो चलिए ये जो है वो हम लोग कह सकते हैं कि एक सही नहीं है, यानी कि ये तो भारत का एक विखंडन करने वाली बात हो गई कि आज आप जो है यूनियन टेरिटरी की बात कर रहे हैं, कल जो है वो किसी दूसरे क्षेत्र की भी मांग यहाँ पर उठ सकती है। अफगानिस्तान में अफगानिस्तान में जो इम्बैलेंस की स्थिति बनी हुई है, क्योंकि यूएसए ने अनाउंस किया है कि वहां से जो ट्रुप्स हैं उनको विड्रॉ कर लिया जाएगा 11 सितंबर तक, और उसके बाद में इम्बैलेंस जो है उसकी स्थिति बन चुकी है। और तालिबान ने अफगानिस्तान के काफी स्टेट्स डिस्ट्रिक्ट जो हैं उनको अपने आ, अपने क्षेत्र के अंदर क्या कर लिया है, कब्जा लिया है। तो यहाँ पर एससीओ की बैठक जो है वो आयोजित अब कहाँ की जाएगी, तो दुशांबे जो है, दुशांबे के अंदर तजाकिस्तान की राजधानी है दुशांबे, वहां पर इसको आयोजित की जाएगी। नूर सुल्तान कैपिटल किसकी है, वो है कजाकिस्तान की। तेहरान किसकी है, वो है ईरान की। और काबुल किसकी है, वो है अफगानिस्तान की। तो दुशांबे जो है यहाँ पर एससीओ की बैठक होगी। तो एससीओ क्या चीज है, एससीओ जो है वो है शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन। देखिए मेंस के अंदर कई बार क्वेश्चन जो है वो ऐसे पूछे जाते हैं कि जितने भी क्षेत्रीय रीजनल जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं एशिया के अंदर, उन वो जो है वो कितने ताकतवर हैं और यदि उनका कंपैरिजन किया जाए वेस्टर्न जो कंट्रीज है उनके साथ में, तो उनका कंपैरिजन कहां पर होता है। तो ऐसे क्वेश्चन जो है वो मेंस के अंदर काफी पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सेक्रेटरी जनरल है व्लादिमीर नोरोव और इसके जो हेडक्वार्टर है वो काफी इंपॉर्टेंट है, बीजिंग चाइना के अंदर इसके हेडक्वार्टर्स हैं। 15 जून 2001 को इसको फॉर्म किया गया था और फाउंडर जो कंट्रीज हैं वो चाइना है, रशिया है, उज्बेकिस्तान है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं शंघाई फाइव जो है वो इनको कहा जाता है, यानी कि पांच कंट्री जो हैं जिसने इसको एस्टेब्लिश किया था उनको शंघाई फाइव के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर मेंबर स्टेट जो हैं वो आप लोग देख लीजिए, लेकिन दो इंपॉर्टेंट देखिए, इंडिया और पाकिस्तान। रिसेंटली इंडिया और पाकिस्तान जो है वो 2018 के अंदर इस एससीओ के मेंबर बने हैं। तो जो मिडिल ईस्ट का रीजन है वहां पर जितना भी टेररिज्म है उसको समाप्त करने के लिए एससीओ संगठन जो है वो काफी हद तक जो है वो कार्य करता है। तो ऑब्जर्वर स्टेट जो है वो अफगानिस्तान है, बेलारूस है, ईरान है, मंगोलिया है। इसके साथ में डायलॉग पार्टनर जो है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और गेस्ट अटेंडेंस के अंदर यानी कि कई बार इनवाइट जो है वो यूएन वगैरह को इनको भी इनवाइट किया जाता है। 11 जुलाई 2021 को भारत का पहला क्रिप्टोगैमिक उद्यान का उद्घाटन कहां किया गया है? तो वो उत्तराखंड के अंदर किया गया है। देखिए क्रिप्टोगैमिक उद्यान क्या होता है, कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ पौधे जो हैं वो बिना उगाए ही वहां पर उग जाते हैं। जैसे बारिश होती है तो बारिश के बाद में कुछ पौधे जो है वो उग आते हैं, लेकिन वो नेचर की दृष्टि से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं और उन्हें बचाना जरूरी है। और इसी के लिए जो गार्डन बनाया गया है, जो क्रिप्टोगैमिक जो लॉन्च किया गया है वो कहां किया गया है? उत्तराखंड के अंदर किया गया है। जैसे एल्गीज की हम लोग बात करें तो एल्गीज जो है वो भी यहां पर अपने आप ही उग आती है, तो वो भी किसके अंदर होगी? वो क्रिप्टोगैमिक के अंदर ही काउंट की जाएंगी। जैसे आप लोगों ने सुना होगा लाइकेन का नाम, ठीक है, तो कवक और जो शैवाल है, कवक और शैवाल के बीच की जो कड़ी है उसको कहा जाता है लाइकेन, ठीक है, उसको कहा जाता है लाइकेन। तो जब भी पॉल्यूशन की मात्रा बढ़ने लगती है तो लाइकेन जो है ये वातावरण से, एनवायरनमेंट से जो है वो खत्म होने लगते हैं, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे ये समझ सकते हैं कि कवक और शैवाल, तो ये पौधे जहां पर उगते हैं उनको कहा जाता है क्रिप्टोगैमिक, क्रिप्टोगैमिक उनको कहा जाता है। और इसके लिए जो उद्यान है वो है क्रिप्टोगैमिक उद्यान, ठीक है। चलिए, उत्तराखंड जो है ये निर्मित हुआ था 9 नवंबर सन 2000 को, 9 नवंबर सन 2000 को। और रिसेंटली यहाँ के जो सीएम बने हैं वो कौन बने हैं? पुष्कर धामी जो हैं वो यहाँ के सीएम बन चुके हैं। यूरो 2020 का खिताब किस देश ने जीता है? तो इटली जो है वो इस खिताब को जीत चुका है, इंग्लैंड को इन्होंने हराया है। तो यूरो कप जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इटली ने जीता है। जैसे कल हम हम लोगों ने किया था वो था कोपा, तो कोपा जो था वो रिसेंटली अर्जेंटीना ने जीता है, किस देश को हराकर? ब्राजील को हराकर जीता है। और 28 साल के बाद अर्जेंटीना ने ये खिताब जीता है।
11 जुलाई 2021 को भारत के पहले एलएनजी सुविधा संयंत्र जो है यानी कि फैसिलिटी प्लांट जो है इसको कहां इनॉग्रेट किया गया है? तो नागपुर के अंदर जो है इसको इनॉग्रेट किया गया है। तो एलएनजी देखिए लिक्विफाइड नेचुरल गैस बेसिकली क्या होता है कि ये धरती के नीचे जो भी नेचुरल गैस है उस नेचुरल गैस को जब लिक्विड फॉर्म के अंदर कन्वर्ट कर दिया जाता है तो उसे ही का क्या कहा जाता है? एलएनजी कहा जाता है। लेकिन लिक्विड फॉर्म में क्यों कन्वर्ट किया? जैसे ही लिक्विड फॉर्म के अंदर कन्वर्ट करेंगे तो इसकी जो डेंसिटी है, डेंसिटी जो है वो तो उतनी ही रहेगी, लेकिन वॉल्यूम जो है आयतन वो काफी ज्यादा कम हो जाता है। और जैसे ही वॉल्यूम कम होता है, आयतन कम होता है, तो फिर ये ट्रांसपोर्ट करने में क्या हो जाती है, इजी हो जाती है। और इसी के लिए फैसिलिटी प्लांट जो है वो नागपुर के अंदर स्थापित किया गया है। विंबलडन जूनियर पुरुष चैंपियनशिप 2021 का खिताब किसने जीता है? तो समीर बनर्जी जो हैं इनके द्वारा ये खिताब जीता गया है। देखिए विंबलडन का नाम है, एक साल के अंदर चार जो हैं वो ग्रैंड स्लैम्स होते हैं। सबसे पहला ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, फ्रेंच ओपन होता है, विंबलडन होता है, और फिर कौन सा होता है, फिर होता है यूएस ओपन। तो समीर बनर्जी जो है वो विंबलडन जूनियर पुरुष चैंपियनशिप 2021 का खिताब इन्होंने जीत लिया है। चलिए आज आप लोगों के लिए StudyGlows क्वेश्चन है कि दुनिया के पहले जो डिसेबल्ड एस्ट्रोनॉट हैं वो किस एजेंसी के हैं और उनको अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जरूर बताइएगा और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। चलिए मैंने आप लोगों से एक सजेशन मांगा है कि मान लीजिए कि हम लोग क्वेश्चंस की क्वांटिटी को बढ़ा दें और न्यूज का सेशन जो है उसको यहां से खत्म कर दें, मतलब अभी हम लोग 15 क्वेश्चन लेते हैं और अब जो है वो 20 क्वेश्चन जो है वो बढ़ा दें और सीधा जो है कोई न्यूज वगैरह नहीं, हेडलाइंस नहीं, सीधा क्वेश्चन से ही हम लोग शुरू करें। तो आप लोग मुझे बताइएगा कि आपका जो भी सजेशन रहे वो मुझे आप लोग इंस्टा पर मैसेज कर सकते हैं। आपका जो भी फीडबैक है वो मुझे आप लोग मैसेज जरूर कीजिएगा। इसके साथ में लेक्चर की pdf जो है वो आप लोगों को अवेलेबल होगी कहां पर, टेलीग्राम चैनल के ऊपर विद आंसर्स, और जो भी क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं उसका क्विज अवेलेबल रहता है टेलीग्राम चैनल के ऊपर। StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेके आता है। नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।